Hello everyone, I welcome you all in Let's Crack NEET and NTSE channel. So let's discuss few more questions uh, regarding the NTSE exam जो जैन के मंथ में हो रहा है। So let's see the first question. So first question जो है वो क्या कहता है कि the cell organelle discovered by D Duve, कि कौन से ऐसा सेल ऑर्गेनेली है जिसको डिस्कवर किया गया था डी ड्यूवे के थ्रू। तो इनका जो पूरा नाम है वो है क्रिस्टियान डी ड्यूवे, ठीक है। और इन्होंने जो है वो जो लाइसोसोम्स हैं, लाइसोसोम्स की जो है डिस्कवरी की थी बच्चे, ठीक है। सो अगर if you talk about the plastid, तो प्लास्टिड को जो डिस्कवर किया था वो जो है वो हिकल ने। Plastid was discovered by the Haeckel. Ribosome को डिस्कवर किया था पैलेड ने, और सेंट्रोसोम को डिस्कवर किया था बोवेरी ने, ठीक है। और लाइसोसोम को डिस्कवर किया था क्रिस्टियान डी ड्यूबे ने। So the answer will be third, that is lysosome. Let's see the next. Next question है कि the example of hydrophytes are, कि इनमें से कौन से ऐसे प्लांट्स हैं जो हाइड्रोफाइट्स हैं। तो हाइड्रोफाइट्स होते हैं जो जिनको पानी की ज़रूरत होती है, पानी में प्रेजेंट होते हैं। तो इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो करेक्ट है? So as we can see, जो फर्स्ट ऑप्शन देखने हाइड्रिला दिया है, तो हाइड्रिला तो पानी के अंदर मिलता है, बट जो कैलाट्रोपिस है, ठीक है, कैलाट्रोपिस जो है ये एक ज़ीरोफिटिक प्लांट है, ठीक है, सकुलेंट होता है, ज़ीरोफिटिक प्लांट है, ठीक है। तो ये ऑप्शन तो होगा नहीं, कैंसिल हो गया, ठीक है। अब इसमें फिर से अगेन जो लोटस तो है, लोटस तो पानी में मिलता है, बट जो सेल सोलह है ये पानी में नहीं मिलता, तो ये भी कैंसिल। जो थर्ड ऑप्शन है इसमें जो है मॉस और लाइकन्स, मॉसेस के अंदर आते हैं ब्रायोफाइट्स, जो ब्रायोफाइट्स हैं वो आते हैं मॉसेस के अंदर, ठीक है। तो ब्रायोफाइट्स जो हैं they are called the amphibians of the plant kingdom. तो ये वो प्लांट हैं जो पानी से निकल के ज़मीन पे आए हैं अभी, ठीक है। हालांकि इनको पानी चाहिए होता है रिप्रोडक्शन के लिए, लेकिन ये पानी से बाहर हैं, तो ये भी कैंसिल। देन लास्ट जो ऑप्शन बच गया सेजिटेरिया एंड द ट्रेपा, ये वो दो प्लांट हैं, ठीक है, जो कम्प्लीटली जो है वो हाइड्रोफाइट्स होते हैं। So the correct option will be option number 4, that is Sagittaria and the Trapa, both are hydrophytic plants, ठीक है। If you talk about the other hydrophytic plants, ठीक है, तो जैसे एग्जांपल हो सकता है कि लोटस इसमें दिया ही है, ठीक है। इसके बाद जो है वो हाइड्रिला जो है ये भी जो है एक हाइड्रोफिलिक प्लांट है। इसके अलावा जो आइकोर्निया है जिसको हम वाटर हियासिंथ बोलते हैं, ये हो गया, ट्रेपा हो गया। उसके अलावा जो वेलिसनेरिया है, Vallisneria. So these all are, are hydrophytic plants, ठीक है। Lotus, Hydrilla, Eichhornia, Trapa and the Vallisneria. The one important thing is, uh, regarding, uh, Eichhornia that it is also called, uh, uh, terror of Bengal, ठीक है, इसको बोलते हैं water hyacinth. So the correct option will be option number 4. Let's see the next question. Next question है कि number of male gamete in the growing pollen tube, ठीक है, कि जो पॉलन ट्यूब जो ग्रो कर रही है उसके पास जो है, अ, उसमें कितने जो है पॉलन, अ, जो है मेल गैमेट होते हैं, ये बताना, नंबर बताना हमें, ठीक है। सो एज यू नो कि जैसे ही पॉलन ट्यूब जो है ये पॉलन ग्रेन होता है, पॉलन ग्रेन के अंदर दो न्यूक्लियस हैं, एक को हम बोलते हैं जनरेटिव न्यूक्लियस जो हमारा मेल गैमेट को बनाता है, और एक होता है वेजिटेटिव न्यूक्लियस, ठीक है, vegetative nucleus. So vegetative nucleus will form tube nucleus, but जो जनरेटिव न्यूक्लियस है ये डिवाइड करके बनाता है दो मेल गैमेट, ठीक है। तो जो है तो ऑब्वियस सी बात है कि जो पॉलन ट्यूब जो बनी है उसके अंदर दो पॉलन ग्रे, अ, जो है पॉलन ट्यूब जो है वो प्रेजेंट होते हैं। So the option number 2 will be the right answer. Let's see the next question. So the next question है कि the main method of reproduction in yeast. Very simple question, we all know कि जो यीस्ट है, यीस्ट के अंदर जो है वो बडिंग होती है, ठीक है। मान लीजिए एक यीस्ट है, ये छोटी सी ये बड बनती है, बड के बाद जो है सेपरेट हो जाता है और जो दो जो है बड जो हमें देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। कटिंग एंड ग्राफ्टिंग जो है मिलती है हम करते हैं प्लांट्स के अंदर, ठीक है। So the option number A budding is the right answer. The main method of reproduction in yeast is budding. Let's see the next.
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the number of biosphere reserves establish in India, ठीक है, और फैक्चुअल क्वेश्चन है कि इंडिया के अंदर जो है कितने नंबर ऑफ जो है वो बायोस्फीयर जो है वो इस्टेब्लिश किए हुए हैं, तो करेक्ट आंसर जो है उसका 18 है, ठीक है, और याद रखें इसको, इसमें कुछ नहीं कर सकते, फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है। Let's the next. Next question कहता है कि the bark of which plant is used as medicine, कि जो खाल है, जो बार्क होती है प्लांट की, इनमें से किसको जो है हम जो है एड मेडिसिन की तरह जो है वो इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। सो इसमें देखो सबसे पहला जो है आपका जो है वो एलोवेरा, ठीक है। तो एलोवेरा तो आपको पता ही है कि एलोवेरा की जो, जो है प्लांट जो है, ठीक है, उसको जो है इस्तेमाल करते हैं काफ़ी कुछ में, जितने भी स्किन डिजीज़ेज़ हैं, स्किन डिजीज़ में इसको इस्तेमाल किया जाता है, या फिर जो है बाल्डनेस को कम करने के लिए, ठीक है, इसका जो इस्तेमाल होता है। जो सेकंड ऑप्शन है आपका टर्मिनेलिया अर्जुना, अर्जुन के प्लांट की बात करें तो यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। उसके बाद जो है कुरकुमा लोंगा, कुरकुमा लोंगा जो है ये जो हल्दी है, ठीक है, और टर्मरिक की जो है बात हो रही है, टर-, टर्मरिक का साइंटिफिक नेम है ये। उसके बाद जो फोर्थ जो है वो है पेपावर सोमिनिफेरम। तो जो पेपावर सोमिनिफेरम से ये एक ऐसा प्लांट है जिसके फ्लावर से जो है ड्रग्स बनाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी स्टेम का कोई इस्तेमाल नहीं है, ठीक है। अब दो चीज़ें बच गई, एक बच गई हमारे पास कुरकुमा लोंगा जो टर्मरिक है, हल्दी है, दूसरा है जो है वो एलोवेरा। तो कुरकुमा लोंगा के अंदर यहाँ पे जो है वो इसका जो स्टेम होता है उसको हम राइजोम कहते हैं, ठीक है, राइजोम कहते हैं। राइजोम जिसको जो है लोग इस्तेमाल करते हैं अपने घरों में कुकिंग पर्पज़ से, ठीक है। सो यहाँ पे जो जो एलोवेरा है इसको जो है इस्तेमाल किया जाता है डिफरेंट पर्पज़ में, चाहे वो स्किन डिजीज है या फिर बाल्डनेस के लिए है, ठीक है। So the first answer will be aloe vera. Let's see the next. Next question कहता है कि इनमें से कौन सा जो है बैक्टीरियल डिजीज़ नहीं है, बैक्टीरियल नहीं है। So the first is dengue, second है पोलियोमाइलिटस, थर्ड है ट्यूबरकुलोसिस, और जो फोर्थ है वो है चिकन पॉक्स, ठीक है। तो एज you know जो डेंगू है आपका एक जो वायरल वायरस के थ्रू होता है, ठीक है। पोलियोमाइलिटस खुद एक वायरस है जो पोलियो कॉज करता है। ट्यूबरकुलोसिस ये एक बैक्टीरियल डिसऑर्डर जो है वो बीमारी है, ठीक है, और जो कि होती है एक बैक्टीरिया से, और जिसका नाम है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, ठीक है। और जो कि जो चिकन पॉक्स है अगेन इट्स अ वायरस, ये भी वायरस, ये virus. So the third option TB will be the right answer. Let's see the next. Next question कहता है कि organisms which use energy from the inorganic source to prepare food are called. कि वो ऑर्गेनिजम्स जो इनऑर्गेनिक सोर्स है जो अपना फूड जो है वो बनाते हैं और उनको जो है हम क्या कहते हैं, ठीक है। So simply they are consider as autotrophs, ठीक है। ऑटोट्रॉप्स होते हैं जो इनऑर्गेनिक सोर्सेज है जो है अपना फूड जो है वो बनाते हैं, ठीक है। सिंट्रॉप्स वो होते हैं जो दूसरे प्लांट्स पे या दूसरा कोई भी ऑर्गेनिज्म है उसके ऊपर डिपेंड रहते हैं, ठीक है। डिपेंड ऑन अदर्स, किसी और के सबस्ट्रेट या और किसी और का जो मेटा मेटाबोलाइट होता है उसके ऊपर डिपेंड रहते हैं, उसको हम सिनोट्रॉप्स कहते हैं। कीमोट्रॉप्स जो केमिकल इस्तेमाल करते हैं और हेट्रोट्रॉप जो दूसरे का फूड यूज़ करते हैं, ठीक है। So the correct answer will be autotroph. Let's see the next question. Next question कहता है कि which disease caused by the deficiency of vitamin D, कि विटामिन डी की कमी से कौन सी जो है वो बीमारी होती है, ठीक है। सबसे पहला जो है नाइट ब्लाइंडनेस, तो हमें पता है कि नाइट ब्लाइंडनेस जो है ये होती है विटामिन ए की कमी से। बेरी बेरी जो है ये होती है विटामिन बी वन की कमी से, ठीक है। स्कर्वी जो है ये होती है विटामिन सी की कमी से, और जो लास्ट में बच गया विटामिन डी की कमी से होता है रिकेट्स, ठीक है, जिसमें बोन्स में प्रॉब्लम होती है, तो ये जो है विटामिन डी है, ठीक है। तो जो correct answer will be fourth, that is rickets, ठीक है। तो विटामिन सी से स्कर्वी, विटामिन बी वन से berry berry, vitamin B one को ही हम लोग थियामिन भी कहते हैं, it is also consider called thiamine, ठीक है। अगर विटामिन ए की कमी है इसे तो the person will suffer from night blindness, जिसको हम रतौंधी कहते हैं, ठीक है। So the correct option will be option number four, rickets. So let's see the next question. Next है कि इनमें से कौन सा जो है यूनिवर्सल डोनर है। आ, फिर से अगेन अ फैक्चुअल क्वेश्चन, ठीक है, जिसमें ऑप्शन है A, O, A B and B. So we know that is O negative जो है वो जो है यूनिवर्सल डोनर होता है, और जबकि ए बी पॉजिटिव जो है वो यूनिवर्सल रेसिपिएंट, ठीक है। और तो यहाँ पे जो है डोनर की बात की गई है, तो ऑब्वियस सी बात है जो, जो ओ ब्लड ग्रुप है, ठीक है, that is the universal donor. So the right option will be option number two. Let's see the next. Next question कहता है कि स्केलेटल मसल्स आर, ठीक है। सो we know जो स्केलेटल मसल्स होती हैं, ठीक है, जो स्केलेटल मसल्स हैं, first of all they are multi nucleate, ठीक है, मल्टी न्यूक्लिएट होती हैं और दे आर वॉलेंट्री, है ना, दे आर वॉलेंट्री। उनके पास जो है मल्टीपल न्यूक्लियस है, बस मल्टीपल न्यूक्लियस की प्रेजेंट है। उसके अलावा इनके पास कुछ प्रोटीन्स होते हैं, एक्टिन मायोसिन, जो हेल्प करते हैं कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन में। तो इन प्रोटीन्स की वजह से ही जो है यहाँ पे बहुत सारी जो है वो स्ट्रेशंस दिखाई देती हैं, ठीक है, स्ट्रेशंस जो है वो दिखाई देती हैं, इसीलिए इनको जो है स्ट्रेटेड मसल्स भी कहा जाता है, ठीक है। And they work according to our will, they work according to our will, ठीक है। तो जितने भी, जितने भी हमारे जो है आर्म्स हैं, लेग्स हैं, जो कि हमारे अकॉर्डिंग काम करते हैं, they all are consist of skeletal muscles, ठीक है। तो इस पहली बात स्ट्रेशन होनी चाहिए और दे आर वॉलेंट्री। तो ऐसा जो है वो सिर्फ जो है फर्स्ट ऑप्शन में ही है, ठीक है, कि कैसे हैं वो, स्ट्रेटेड भी हैं और वॉलेंट्री भी हैं, ठीक है। जबकि थर्ड कहता है स्ट्रेटेड एंड इनवॉलेंट्री गलत है, अनस्ट्रेटेड ये भी गलत है, ठीक है। तो फर्स्ट जो ऑप्शन है बिल्कुल ठीक है। तो skeletal muscles are striated as well as voluntary. चलिए let's see the next question. So next question कहता है कि water vascular system is found in, कहते हैं कि वाटर वेस्कुलर सिस्टम जो है वो कहाँ मिलता है, ठीक है। तो एज वी नो कि जो वाटर वेस्कुलर सिस्टम है it is the unique feature of the Echinodermata, ठीक है। कि जो है देखिए जबकि जो निडेरियंस हैं, निडेरियंस के अंदर तो मिलती है वो होती है गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी, वो होती है गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी जो हेल्प करती है डाइजेशन के अंदर, ठीक है। और जो है एनलिड्स में ऐसा कुछ है नहीं, ठीक है, मोलस्क में भी नहीं है। सो इकाइनोडर्म्स के अंदर मिलता है वाटर वेस्कुलर सिस्टम जो कई एक्टिविटीज़ में हेल्प करता है, चाहे वो रिप्रोडक्शन हो, रेस्पिरेशन है, एक्सक्रीशन है, हाँ, या फिर जो है लोकोमोशन, सभी चीज़ों के अंदर जो है वो वाटर वेस्कुलर सिस्टम का बड़ा ही इंपॉर्टेंट रोल देखने को मिलता है। और ये एक जो है बहुत ही यूनिक फीचर है, जो जितने भी इकाइनोडर्म्स के मेंबर हैं, जो फाइलम इकाइनोडर्मेटा है, इनके मेंबर्स के पास जो हमें देखने को मिलता है, ठीक है। So the correct answer will be option number 2, that is Echinodermata. Uh, let's see the next. So, uh, guys, that's all for today. Okay, thank you for watching. Uh, do like, share and subscribe. Thank you. Thank you so much.